कि अध्य दूद्ध हम यह सी पाट सेकिंड में बात कर रहे हैं और हमारा इक्की सिटम कंटिन्यू था कि इकल हमने आपको इस टैम इस टैम में जो इंटर नोड की आपको समझाए ती किस तरीके से स्टैम्पु यदि हम काटते हैं तो उसको कैसे दिखाई देता है आज हम उसकी ले रहे हैं रिप्रॉड़क्टिव च्रेक्चर यानि कोन के बारे में पढ़ेंगे जिस जो की एक टर्मिनल एंड पर जो लगा लेता है हमने जब आपको को एक्स्टरनल स्ट्रेक्ष्य बताया था तब उसमें समझाया था कि एक्वी सीटम के ब्रांचे से और फेरेल प्रॉर। और कुछ्छ इस्टरायड ब्रांचित होते है तो इस कोन में हमने आपको बताया कि न ब्रांच के क्या होता है जब हमें प्रैक्टिकल करना होता है तो सब्सक्राइब करना हो यौन का प्लांट में सब्सक्राइब। यहां पर हम इसको कोन कहेंगे कोन के अंदर इस पोरेंजिया जो है वो लगी हुई रहेंगे इस पोरेंजिया में मियोसिस के बाद स्पोर्स बनते और फोर्मिलो इसकोर्स जो है वो गेमिटोफाइट को जन्म देते तो क्यूंकि यहां हम पढ़ रहे हैं इस कोन में यह जब हमने शिलाजी ने लाओ पढ़ा था कि स्ट्रॉबिलस होती है और स्पोरेंजिया होती है जिनने कहते हैं माइक्रोस्पोरोफिल या मेगाइस्पोरोफिल यहां पर यह स्पोरेंजिया जो है वह स्पोरेंजियो फोर पर व्यवस्थित होती है और यदि हम एक स्पोरेंजियो फोर देखें स्पोरेंजियो फोर मिलकर सक्सेसिव कहना चाहिए रोल्स में यान चक्रिक्रम में व्यवस्तित होते हैं कि एक दिस्क लाइट पर आज से दस इसप्ड साइब में कमें लटकी दिखाई देखें तो यह इस Phorengio 4 निखाया है एकौरंजियो तो यह एक दिस्क लाइक प्रेक्चर है जिस्में बेंटल साइट पर 8-10 इस Phorengio 4 यह इस तरीके इस Phorengio 4 जो है वो यहां हम देखेंगे किस तरीके से मिट कर कोन बनाते हैं तो यह चक्रिक क्रम में व्यवसीत होते हैं यदि इस कोन को यहां से काटेंगे तो इसका इस प्रकार का दिखाई दिखा और यदि हम इसको यू काटेंगे तो इसका इस तरीके से दिखाई तो यह इस पूरेट ची यह यहां पूर केने देखें यहां पूर में इसको एद 실कतक हैं तो पूरेक्स पर यहां एक्सीस पर जीसे हैं गु memory टॉर्मिनल एंड और यह लगा हूए तो लगभक समझने यह वह तर्मिनल ब्रांच का पर काटते हैं तो प्रफीज पर ये बूद ऐसे स्टैम एक्सिस होती है इस टैम ब्रांच के टर्मिनल एंड पर यह लगा हुआ है तो लगबक समझ लिए उस टर्मिनल ब्रांच का गी एक्सिस जो है वह कॉन एक्सिस कहला ही आगे दितर जो कोन पनाती है तो कौन एक्सिस हो गई इस कौन एक्सिस पर स्पॉरेंजियो फोल है ये दों पर देखते हैं तो एक स्पोरेंजिया पाइए जा लेकिन हमें सेख्षिन कटिंग में कि इस निखाई चीज़ाए देगी केवल दो तो यह एक स्पोरेंजिया है एक यह पेंटिव डिस्ट और इसके अंदर यह हो गई इसको did you 분들은 के चा अब अ नचेसे पाये जा रहे है इस पोरर यह इस्पोर्थ धूरग कर बना दिता दो पूरी मिर्द वहाँ सारी पिर आप बना देगा just तो इन में क्या क्या में चीज है यह पैल्टेट डिस्क जो की इस तरीके की है और यदि हम सेक्शन कटिंग करते हैं तो दो इस पॉरेंजिया इसमें हमें दिखाई देगी होती कितनी है आर्ट से 10 और सबसे एकॉर्टेट बात यह होती है इस टॉप यह जो पैल्टेट डिस् एक डिशी प्रकार के शोर्टी के अन्डर हमें दो दिखाई दे रही है वैसे आठ यह 10 आठ यह 10 ए इन इस पॉरेंजिया के अंदर समान प्रकार के श्पोर्स बंते है यानि यह जो इंद मेली स्ट्रेक्चर नहीं होती है जो कि सिल्याची नला के अंदर पाई जाती है कि ये मं इस चित्र के से बनाए धो यह ऐसे दिखाई देते हैं पूरा अक्स्टर्णल्य तरह कर देते हैं, जिस पर यह इस porangio 4 एक चक्रिक्रम में यानि रोल्स में लगे हुए दिखाई देते हैं आप अलग-अलग से तुकड़े से दिखाई देते हैं यह polygonal structure यानि जो कौन है उसमें इस porangio 4 polygonal shape के दिखाई देते हैं तो यह हमें इस porangio 4 की structure हो गई ls के अंदर यदि हम ts में देखें तो ts में की यानि हम इस section को यहां से काटें तो भी हमें इसकी यह tinted disc दिखाई देगी प्रते इस porangio 4 की और यह हो गई sporangia और इसमें यह हो गए spores और यह क्या है इसकी axis तो बिलकुल ls में जो हमें दिखाई दे रहा है वही हमें ts में भी दिखाई देगा तो बहुत सारे इस porangio 4 मिलकर क्या बना रहे है और इस पोर इसका बहुत सिंपल होता है तिन वाड इसके है यूनी नूट्येट है तिन वाड है यूनी नूट्येट है क्यों और सबसे इंप्रॉटन बात कि है प्रॉइद है क्योंकि यह इस porangio में दे आ है जे दिखत सा 2020 सबीवर इनकि मियोसिस के बाद इसमें इससे इसंप्र्सठें इस इसके इम्पॉटन बात और भी थे इसंपोर्स छाह जिलेटर में बहुत सारे तो इस तरीक olsa जोगें यहां और यहां देखें तो इस प्रकार का होता है पूरी इसिक रख्याह साइड पर और यहां दोनों साइड पर है यहां कि इसका सेक्षन है पूरा चक्रिक्रम में हमें नहीं दिखाई देगा तो एक एक पैटिट डिस्क के साथ साथ हमें दो दो इस पोरेंजिया दिखाई देगा इतना सही है और दुसरी बात यह कोन एक्सिस जो है आपको कम्प्लीट अंदर से पूरी सॉलिड दिखाई देती है यह होती है। एक एक मतर हुमा ऐसे देखाअ है उकलीनिक अब the फिकिननिक होती है और कि स्पोर्स देखें तो एक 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 होइस पूरस है एक एक स्पोर्येश्रेक्षी मिगुटी हमेक्नी दिख्लेट है है जो की बाहर थिन वाल्ड कहना चाहिए एक तिन वाल्ड से घिरा हुआ है और इसके चार्म तरफ रोल्ड विल्कुल स्पाइरल प्रम में लिप्टे हुए चाहर के लेटर्स पाए जाते हैं जो इसके डिस्पर्जल में मदद करते हैं तो यह आज हमने कोट की की है और यह स्पोर्ज जो है क्योंकि है प्लॉइड हो गए हैं यह जर्मिनेट होकर इसका गेविटोफाइड बनाएं यानि यूग मपोद बनाएं तो यह आज पड़ा है कोल कोट का टीएस पड़ा है एलस पड़ा है स्पोर की स्ट्रेक्चर पड़ी है नेक्स टन पर हम करें गया है हमार से लिया थैंक्यू